Welcome दोस्तों, आप सभी का Channel TechnicalIntellection में। आज हम एक ऐसे ऐप के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हमारे लिए इसलिए यूज़फुल होगा क्योंकि इस वीडियो में ये जो वीडियो एडिटिंग ऐप है, इसमें आप अपने वीडियो को बहुत ही इजी वे पे एडिट तो कर सकते ही हैं, साथ ही ये Watermark भी नहीं देता। मीन्स क्या होता है, अगर हम किसी अदर वीडियो एडिटिंग ऐप का यूज़ करें तो उसमें क्या होता है, Watermark शो करता है उस ऐप का, लेकिन यहाँ पर ये बिल्कुल Watermark फ्री है और साथ ही ये Free App है। तो ये बहुत ही अच्छा ऐप है। तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि अगर आप चाहते हैं कोई वीडियो एडिट करना अपनी मोबाइल से तो आप इस ऐप का ज़रूर यूज़ करिए। ये ऐप है आपका vlogit। तो सबसे पहले आपको इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। इसके बाद आप इसे ओपन करेंगे। ऐप ओपन होने के बाद उसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके से है। ये जो आप देख रहे हैं फ्रॉम कैमरा, ये आप तब यूज़ करेंगे जब आप डायरेक्टली क्या करना चाहते हैं, अपने कैमरा को ओपन करना चाहते हैं और कोई वीडियो शूट करना चाहते हैं। अगला है आपका फ्रॉम लाइब्रेरी। इसका यूज़ आप तब करेंगे जब आप किसी वीडियो को इंपोर्ट करना चाहते हैं। मीन्स आपके पास ऑलरेडी वीडियो है आपकी गैलरी में, आप बस उसे इंपोर्ट कर रहे हैं। तो ये दो फीचर है इसके। साथ ही ये जो आपको ऑप्शन बटन दिख रहा है, इसमें भी कुछ ऑप्शन है। जैसे ही आप उसे टच करते हैं तो आपके सामने ये ऑप्शन दिख रहा है सेटिंग्स का। जी हाँ, ये सारी इसकी सेटिंग्स है। तो इसकी सेटिंग्स के बारे में हम बाद में देखेंगे, फिलहाल हम देखते हैं कि किस तरीके से हम इसमें वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, फ्रॉम लाइब्रेरी में जाके सबसे पहले एक वीडियो को इंपोर्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने एक वीडियो को सेलेक्ट किया। जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया, नीचे उसका प्रीव्यू शो कर रहा है। अब मुझे इस बटन पे टच करना है। ये देखिए, हमारा जो वीडियो है वो इंपोर्ट हो गया। यहाँ से आप वीडियो को प्ले कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपके पास डिफरेंट टूल्स हैं जिनका कि आप यूज़ करके अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पेन जैसा आइकन है, यानी कि ये आपका एक एडिट ऑप्शन है। तो चलिए वन बाय वन देखते हैं कि किस तरीके से होगा। सबसे फर्स्ट है आपका टेक्स्ट। आप टेक्स्ट पर जाते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो पे कोई भी टेक्स्ट जो आप ऐड करना चाहते हैं वो आप ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे डिफरेंट स्टाइल्स हैं, तो आप कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने जैसे ही इसे सेलेक्ट किया तो ये बोल रहा है टैप टू ऐड टेक्स्ट। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर टच करना है और जो भी टेक्स्ट आप देना चाहते हैं वो आप दे दीजिए यहाँ पर। ये देखिए टैप टू ऐड टेक्स्ट। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर हेलो या welcome लिख देती हूँ। चलिए welcome लिख दिया मैंने। और ये जो आपको दिख रहा है ये अलाइनमेंट के लिए है, यानी कि आपने जो टेक्स्ट लिखा है वो आपको लेफ्ट साइड चाहिए, राइट साइड चाहिए या सेंटर पर चाहिए, तो आप ये अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। तो फिलहाल मैं इसे सेंटर पे करती हूँ।
तो ये देखिए जो welcome है वो शो हो गया। इसके बाद आप इसे ओके करना चाहते हैं तो आप सिंपली इस राइट पर टच कर दीजिए। तो आप अगर इसे प्ले करेंगे तो आपको ये शो कर रहा है टेक्स्ट। साथ ही आप देख सकते हैं ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ये है इसका ड्यूरेशन, यानी कि आप टेक्स्ट जो भी आपने लिखा है वो आप कितने टाइम के लिए शो कराना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर ये दिया हुआ है। तो आप इसे कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए मैक्सिमम फाइव सेकेंड है, तो आपको इसे किस एरिया पर रखना है, स्टार्टिंग पर रखना है, सेंटर पे रखना है कि लास्ट पर रखना है, ये आप अपने हिसाब से देख लीजिए। फिलहाल चलिए हम इसे स्टार्टिंग पर रखते हैं और टू सेकेंड के लिए शो करते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर जाके ओके करते हैं। ठीक, तो ये हमारा जो टेक्स्ट वाला ऑप्शन था ये कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं स्टिकर पर। स्टिकर अगर आप कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए आपके पास डिफरेंट डिफरेंट स्टिकर्स हैं, तो आपको अगर लगता है इसे यूज़ करना है तो आप सिंपली यहाँ से एक सेलेक्ट कर लीजिए और आप उसे यूज़ कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से ये आ गया। इसके बाद मैं इसे क्या करती हूँ, ओके कर देती हूँ। तो ये भी जो है सेट हो गया। यहाँ से आप अपना जो टाइम है वो, उसका जो ड्यूरेशन है वो सेट कर लीजिए, आपको कितना चाहिए, और उसके बाद यहाँ से भी आप इसे ओके कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका ऑडियो। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको तीन चीज़ें दिख रही है, म्यूज़िक, एफेक्ट्स और वॉइस ओवर। म्यूज़िक, यहाँ से आप म्यूज़िक सेलेक्ट कर सकते हैं, कुछ एफेक्ट देना है तो वो भी आप यहाँ से दे सकते हैं। साथ ही आपके डिवाइस में अगर कोई म्यूज़िक है तो वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको जो भी करना है आप सिंपली टच कर लीजिए और, और अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली इस पर टैप करिए, जैसे कि ये देखिए ये हो रहा है। और नेक्स्ट है आपका वॉइस ओवर। वॉइस ओवर दे रहे हैं, तो इस तरीके से आप वॉइस ओवर भी दे सकते हैं। अगर आपको ओके करना है तो सिंपली इसे टच करिए, क्लोज़ करना है तो यहाँ पर टच करिए, फिर से बोलना है तो आप यहाँ पर टच करिए। तो फिलहाल मैं कैंसिल कर रही हूँ इसे, मुझे नहीं चाहिए वॉइस ओवर। इसके बाद मैं बैक हो जाती हूँ। नेक्स्ट है आपका पिप, पी I P. यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी फ़ोटो जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ से कोई कलर सेलेक्ट कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो जो कलर था वो यहाँ पर शो कर रहा है अब। तो यहाँ पर आप इमेज शो कर सकते हैं। मान लीजिए आप कोई वीडियो बना रहे हैं और आप किसी टॉपिक के बारे में बोल रहे हैं और आप चाहते हैं कि सामने जो यूज़र है वो उस पिक को देखे और समझ जाए कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, तो ये आप पिप के तौर पर यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, पी I P. तो ये जैसे मैंने ले लिया, उसके बाद आप यहाँ पर ओके कर दीजिए और अपना जो टाइम है वो सेट कर लीजिए, तो उसके बाद ये शो होने लगेगा। नेक्स्ट आपका ट्रांजिशन।
ट्रांजिशन के लिए ये कह रहा है कि आपके पास मिनिमम टू वीडियो क्लिप होने चाहिए। फ़िलहाल हमारे पास वन है तो ये अभी हमको ट्रांजिशन करने नहीं देगा। नेक्स्ट आपका रिवर्स, अगर आप इसे रिवर्स करना चाहते हैं यानी कि उल्टा चलाना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। सिंपली आप इस पर टच कर दीजिए तो आपका काम हो जाएगा। नेक्स्ट है स्पीड, आपकी वीडियो की स्पीड आपको कितनी चाहिए, आपको सिंपली क्या करना है, इसे स्लाइड करना है, आपको जितना भी स्पीड चाहिए, और यहाँ पर आप शो कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी उसका मेजरमेंट होगा स्पीड का वो आपको यहाँ पर दिखने लगेगा और उसके बाद आप ओके कर दीजिएगा। नेक्स्ट फिल्टर, आप कुछ इफेक्ट डालना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं और उसके बाद आपको ओके करना है। नेक्स्ट है आपका एडजस्टमेंट। यहाँ से आप ओवरऑल अपने वीडियो पे एडजस्टमेंट सेट कर सकते हैं, यानी कि आप देख सकते हैं ब्राइटनेस आपको कितनी चाहिए, कॉन्ट्रास्ट कितनी चाहिए, जो कि नॉर्मल हम फ़ोटो एडिट करते हैं तब भी ये रहता है। सैचुरेशन आपको कितना चाहिए, नहीं चाहिए तो नहीं भी कर सकते। शार्पनेस आपको कितना चाहिए वीडियो पर, टेम्परेचर कितना चाहिए, आप देख सकते हैं कलर चेंज हो रहा है उसका। ये भी आप इफेक्ट समझ लीजिए, ये इफेक्ट है। तो अगर आपको कुछ चाहिए आप सेलेक्ट करिए, देन उसके बाद इसको टच कर दीजिए, तो आपने जो भी यहाँ पर चेंजेस किए हैं वो आपकी वीडियो में ऐड हो जाएगा। तो ये कुछ यहाँ पर टूल्स थे जिसे कि हमने अभी यूज़ किया। अगला है आपका, ये देखिए मैंने क्या किया, सिंपली इस एरिया पे टच किया सेंटर पे, तो मुझे ये पेन जैसा आइकन दिख रहा है ना, अब हम क्या करेंगे, इस पर टच करेंगे। ये देखिए जैसे ही मैंने उसे टच किया तो वो एक एडिट का ऑप्शन था। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं, यानी कि आपको कितना हिस्सा रखना है नहीं रखना है, ये आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आप यहाँ पर टच कर दीजिएगा। नेक्स्ट स्प्लिट करना चाहते हैं आप, उसे डिवाइड करना चाहते हैं दो पार्ट पे, तो उसके लिए भी दो ऑप्शन दिए यहाँ पे, मल्टी स्प्लिट, और अगर आपको लगता है कि नहीं चाहिए तो आप रीसेट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्नैपशॉट, यानी कि सेम सिमिलर कॉपी आपको अगर चाहिए तो आप वो भी ले सकते हैं, नहीं चाहिए तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। क्रॉप, आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर पिंच करना है, जैसे कि हम जूम करते हैं ना, सेम वही करना है। तो इस तरीके से आप क्या कर रहे हैं, क्रॉप कर रहे हैं अपने वीडियो को। तो ये भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं और यहाँ से ओके कर देंगे उसे। रोटेट भी कर सकते हैं आप, डुप्लीकेट भी क्रिएट कर सकते हैं, वॉल्यूम भी ऐड कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये आप देख लीजिएगा। अब हमको बैक होना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर टच करेंगे और हम बैक हो गए। अब आप फिर से नोटिस कीजिएगा, जैसे ही आप इस सेंटर वाले एरिया में सेलेक्ट करेंगे, जो कि एक वीडियो का प्रीव्यू है, तो आपको फिर से शो हो रहा है यहाँ पे प्लस और यहाँ पे प्लस। इस प्लस का मतलब है कि आप क्या करना चाहते हैं, या तो आप प्रीवियस में क्या करना चाहते हैं, वीडियो क्लिप एक और ऐड करना चाहते हैं, या फिर आप वीडियो के एंड में वीडियो क्लिप ऐड करना चाहते हैं। अगर कुछ ऐसा है तो आप वो भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर टच करती हूँ तो ये फिर से मुझे ऑप्शन पूछ रहा है फ्रॉम गैलरी या कैमरा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, मल्टीपल वीडियो क्लिप अपने वीडियो एडिटिंग ऐप में ऐड कर सकते हैं और आप अपने वीडियो को और भी ज़्यादा ड्यूरेशन का बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अभी हमारे पास है टोटल 12 सेकंड का वीडियो, आपके पास 2-3 और वीडियो क्लिप है जिसे कि आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको लगता है कि कोई वीडियो क्लिप सामने ऐड करना है तो आप इसे टच करिए, और आपको लगता है कि एंड में टच करना है तो आप उसे यहाँ पर टच करिए। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं एक बहुत ही सिंपल तरीके से। ना ही इसमें आपको कोई Watermark शो हो रहा है और ना ही आपको इसके लिए कुछ पेड करना पड़ रहा है, यानी कि टोटल Free App है। और इतना होने के बाद जब आपका एडिटिंग कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर टच करना है। ये है आपका एक्सपोर्ट बटन, यानी कि आपने जो भी एडिट किया है अभी वो सारे आप क्या कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे ही आप एक्सपोर्ट कर लेंगे और उसके बाद सेव कर लेंगे तो आपने जो वीडियो एडिट किया है वो आपकी गैलरी पर शो होने लगेगा। और इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए एक बार प्ले करके देखते हैं। प्ले बटन ये है इसका। ये देखिए हमने टेक्स्ट और कुछ स्टिकर ऐड किया था तो ये हमें शो कर रहा है। हमने उसके अलावा कुछ और ऐड नहीं किया तो ये शो नहीं कर रहा है। अगर कुछ और हम ऐड करते तो वो ज़रूर शो होता। और जैसे कि मैंने बताया, जब आप फाइनल हो जाएं तो आप यहाँ पर सिंपली टच करिएगा तो आपका जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। Then आप उसे सेव कर लीजिएगा अपनी गैलरी में। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो को बहुत ही सिंपल वे में एडिट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.